हर एक गम तुम्हारा सहेंगे खुशी से, करेंगे न शिकवा कभी भी किसी से। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel math masti पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव और आज हम लोग पढ़ने वाले क्या हैं जानते हैं, पेपर कटिंग फोल्डिंग, ठीक ना। तो पेपर को कट किया जाएगा, फोल्ड किया जाएगा, इसके बारे में जानेंगे। पूरा झंझट ही आज खत्म। मतलब ये चार पांच क्वेश्चन आप अगर देख लेते हैं, लगभग पांच या छह क्वेश्चन हम लेके आए हैं, तो उसके बाद आपको इस चैप्टर को पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा। यानी कि ये दस मिनट में पूरा एक चैप्टर खत्म होता है। तो बहुत सारे बच्चों को इसमें समस्या होती भी है, तो बने रहिए और देखते हैं कि कैसे बनाना है इस सवाल को। दोस्तों ये जो दिया हुआ है क्या कहता है देख लीजिए, एक बार मैं पढ़ के बता दूं, बाकी एग्जाम में आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। ऐसे देखने से ये पता चलेगा कि मतलब ये पूरा जो दिख रहा है ये कौन प्रक्रिया से गुजरा होगा, ये चारों ऑप्शन में से कौन प्रक्रिया से गुजरा होगा जो ऐसा बन गया होगा, ठीक है ना। तो एक बार पढ़ लेते हैं। कागज को विशेष तरीके से मोड़ा जाता है और उसमें एक कई सारे छेद बनाए जाते हैं। जब कागज को खोला जाता है तो वह प्रश्न आकृति की तरह दिखता है, दिखता है, ऐसा दिखता है खोलने के बाद। दिए गए विकल्प में से उस आकृति का चयन करें जो यह दर्शाता है कि कागज को किस तरह मोड़ा गया और उसमें छेद बनाए गए, ठीक है। तो यहां पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। सवाल यह कहता है कि ये कौन ऐसा ऑप्शन है कि कागज को ऐसे मोड़ा गया, फिर उसमें छेद किया गया, तब ऐसा दिखने लगा, खोलने के बाद ऐसा दिखा, ये कौन ऑप्शन ऐसा कर देता है। दोस्तों गौर करना, ये जो आप देख रहे हैं ना, इसका ये मतलब होता है कि पूरा कागज था और यहां से बीच से इसको मोड़ा गया एक बार, ठीक है, इसका ये मतलब होता है। मैं थोड़ा कागज लेके ही, ये पूरा है ना, बीच से ऐसे एक बार मोड़ा गया, मोड़ा गया। आप बताइए, पहले तो एक पेज है, लेकिन जैसे ही मोड़ देते हैं तो ये दो पेज बन जाता है, एक बार मोड़ने से दो पेज। और फिर अगर एक बार और मोड़ देते हैं तो अभी तो ये डबल पेज में है, अगर एक बार और इसको मोड़ देते हैं तब ये कितना हो जाएगा, दो दूना चार पेज हो जाएगा, इसमें चार पेज हो जाएगा ना। एक बार मोड़े, एक बार मोड़े तो दो पेज, और फिर एक बार और मोड़ेंगे तो दो का दुगना चार पेज, चार पेज ऐसा हो जाएगा। तो एक बार मोड़ा दो, फिर मोड़ दिया तो चार। अब बात रही कि चार बार तो सब हो गया है, चार पेज सब में हो गया है, लेकिन छेद जो किया गया है आप इसमें देखिए कि खोला गया तो दूगो छोटका, चार गो बड़का, दूगो छोटका, नीचे यहां दूगो छोटका, कोने कोने पर चारों बड़का है, तो ऐसा भी दिखना चाहिए। इसमें से अब कुछ ऑप्शन आपको अपने आप छट जाएगा। दोस्तों जब हम एक बार मोड़े दो पेज हुआ, फिर उसको डबल किए तो चार पेज हुआ, चार पेज हुआ तो चार गो छेद कर देंगे अगर एक पेज पर तो, तो चारों पर चला गया छेद। चार तह मोड़ के, चार पेज मोड़ के, चार पेज बना के और चार गो छेद कर दिए तो सब पर गया, यानी चार चौको सोलह छेद हो जाएगा ऐसा, तो सोलह छेद हो जाएगा। तो इसमें चार चार आठ चार बारह चार सोलह है, तो ये वाला ये वाला ये वाला पूरा करेगा, लेकिन ये वाला गलत है क्योंकि इसमें पांच छेद दे दिया है, तो ये चार पचे बीस, एक पेज पर पांच छेद, चार पेज है, चार पचे बीस छेद हो गया, गड़बड़, ऑप्शन बी तो गलत। अब रही बात सी को देखिए, इसमें छोटे छोटे छेद भी हैं, छोटे छोटे वाले भी और बड़े वाले भी हैं, लेकिन इस ऑप्शन में सी में दे रहा है सब बढ़ के छेद किया है, तो ऐसा आएगा ही नहीं। अब बचता है ऑप्शन ए और ऑप्शन डी, इन दोनों में बड़ा छोटा दोनों छेद किया गया है, तो ये दोनों ऑप्शन में से कौन सही होगा? दो ऑप्शन तो आपने छांट दिया। अब जरा गौर करना, अब जरा गौर करना दोस्तों ऑप्शन ए को। जब ये चार तो हो गया, एक बार मोड़े दो पेज हो गया, नहीं एक को डबल किया दो, फिर दो को डबल किया चार, चार पेज हुआ और छेद किया गया यहां पर छोटा वाला, यहां बड़ा वाला, यहां कोना पर इधर क्या किया गया बड़ा वाला, और इधर लास्ट में क्या किया गया छोटा वाला। दोस्तों आप बताइए कि जब ये खुलेगा तो ये कोना वाला ऊपर जाएगा, फिर यहाँ कोना में छोटा हो जाएगा, यहाँ छोटा हो जाएगा, और खुल के इधर आएगा तो छोटा हो जाएगा, जबकि कोना कोना में बड़का है, गलत हो गया। और ऐसे भी सोचो कि बीच में अगर यहाँ छेद करेंगे तो जब खोलेंगे तो एक छोटा वाला छेद यहाँ हो जाएगा, एक छोटा वाला छेद यहाँ, एक छोटा वाला छेद यहाँ, और एक छोटा इधर है, तो चार छोटा कोना पर सॉरी बीच में आ जाएगा, तो ये गलत हो गया। तो हमारा आंसर कौन सही हो जाएगा, ऑप्शन डी। इसमें इसके अपोजिट बनाया गया है, यहाँ पर बड़ा छेद है तो जब इसको खोलेंगे, चूंकि चार पेज है ये, जब एक बार खोलेंगे दो पेज, फिर ऐसे खुल जाएगा, है ना, तो खुल जाएगा, तो यहाँ बड़ा है तो इसके ऊपर भी तो बड़ा ही हो जाएगा खुलने के बाद, फिर खुलने के बाद यहाँ बड़ा, फिर यहाँ बड़ा, ये चार गो बड़का बीच में हो जाएगा। ऐसा हो सकता है ऑप्शन डी से ही। तो स्पष्ट है कि आपको ये चीजें समझ में आए। मुझे आपको सिखाना था इसीलिए मैंने थोड़ा सा ज्यादा समय लिया, आपको अब समय नहीं लगेगा, आप देखते ही सवाल बना पाएंगे। अब आइए इस पर आते हैं। सवाल आपके सामने है, इतना हमको पढ़ने की जरूरत नहीं है, जरूरत है कि अगर हम खोलेंगे तो ऐसा दिखना चाहिए कि कौन प्रोसेस से गुजरेगा जो ऐसा होगा, है ना, कौन प्रोसेस से गुजरेगा। तो सबसे पहले एक चीज आप देख लीजिए, एक चीज देख लीजिए, इस सब में सब में कुछ ऑप्शन आपको ऐसे ही गलत नजर आ जाएगा। गलत कैसे नजर आ जाएगा देख लीजिए। इसमें आप देखिएगा तो ये चार गो जो है चतुर्भुज एक एक ही जगह सटा दिया है। एक पेज किया तो दो, एक बार मोड़ा दो हुआ, दो का दुगना चार हुआ, चार तो हो गया, चार तो हो गया, और तीन गो बना दिया है यहां पर वर्ग, तो चार पेज पर तीन चौके बारह हो जाएगा, जबकि इसमें चार गो है, तो गड़बड़ा ना गया। इसमें कै गो हो गया वर्ग, देखिए जरा गौर करिए। एक पेज पर आपने तीन चतुर्भुज बना दिए हैं, मान लीजिए कि तीन छेद कर दिए हैं चतुर्भुज आकार का, तो चार पेज ऐसा खुलेगा तो तीन चौके बारह गो हो जाएगा, इसमें चारे गो है तो ई गलत, ई भी गलत, चार गो बना दिया है तो चार पेज पर जाएगा सोलह गो ई वर्ग ऐसा बन जाएगा, तो गलत। अब इसमें देखिए, इसमें वर्ग आ रहा है, इसमें वर्ग है ये नहीं है, तो ई खोलने से तो होगा नहीं। पांच पांच गो छेद हो जाएगा, पांच पांच दस, पांच पंद्रह, पांच बीस गो छेद वाला आ जाएगा, ये वृत्त वाला आ जाएगा, नहीं तो बीस गो इसमें ऐसा है नहीं, तो ये भी गलत, तो सही ऑप्शन सी हो जाएगा। सिंपल इसमें देखने में भी लगता है आपको, एक बार मोड़े दो पेज हुआ, फिर दो का दुगना चार पेज, एक आकृति ऐसा आपने बनाया, ये आकृति चारों पेज पर हो गया, जब खोलेंगे तो छेद करके आपको बनाना है, तो ऐसा ऐसा चार गो बन जाएगा, तो यानी कि ऑप्शन सी बिल्कुल स्पष्ट समझ में आ रहा होगा। आइए दोस्तों देखते हैं इस सवाल को, और यहां पर देखिए जरा, एक पेज था, इसको बता रहा है कि बीच से एक बार मोड़ दिया गया तो दो पेज हो गया, फिर कहा कि फिर ऐसे मोड़ दिया गया तो दो दूना चार पेज हो गया, मतलब अगर कहें तो चार पेज ऐसा बन गया है, ठीक है। और ऐसा चार पेज बन गया है दोस्तों, ऐसा चार पेज बन गया है। अब जरा इसको थोड़ा मिटा लेते हैं, देखिए ये कितने पेज बन गए हैं, चार पेज बन गए हैं, क्योंकि दो पेज फिर इसका डबल किया तो चार पेज, यानी कि है ऐसा, खोलने के बाद ऐसा है। अगर हमने छेद किया एक पेज पर ऐसा, तो एक इस कोने में एक इस कोने में, तो क्या हो जाएगा, चारों पेज में एक इस कोने में, एक इस कोने में, एक इस कोने में, एक इस कोने में और एक इस कोने में, चूंकि इधर कोना में किए हैं तो सब कोना में भी चल जाएगा। तो चार गो बीच में और चारों कॉर्नर पर, कहाँ है चार गो बीच में चारों कॉर्नर पर, ऑप्शन डी में है। हो गया ना। आइए जरा देखिए अगला सवाल, बहुत अच्छा सवाल है ये, देखिए आपके सामने आपको कह रहा है कि ऐसा एक पेज था, इसको देखिए एक पेज पूरा प्लेन ये है, आधा से मोड़े, आधा से मोड़े दो पेज हुआ, फिर नीचे के तरफ मोड़ दिए तो दो का दुगना चार पेज हुआ, चार पेज बन गया। और चार पेज होने के बाद क्या कहता है कि ऐसा बनाइए, तो बताइए तीन तीन गो सब पर बनेगा, सारे जगह ऐसे होंगे, तो तीन तीन गो आकृति बनेगा, त्रिभुज है, आयत है और सर्किल है। मान लीजिए कि त्रिभुज है, आयत है, सर्किल है। दोस्तों जब ये छेद बनेगा ना और इसको ऐसे ही बना के जब एक बार खोलिएगा तो ये आयत वाला तो यहाँ रहेगा ही रहेगा, ठीक है, और नीचे वाला तो ऊपर चल जाएगा, खुला तो ऊपर गया, तो ऊपर गया तो त्रिभुज ऊपर से नीचे की तरफ बन के आएगा, ऊपर से नीचे की तरफ त्रिभुज बन के आएगा। समझिए, पहले तो आयत बना, आयत बना, उसके बाद त्रिभुज नीचे की तरफ बन के आएगा, ऐसा होगा। फिर जब हम इस पेज को ऐसे खोलेंगे, क्योंकि अभी दो पेज है, इसको खोलेंगे तो पूरा खुल जाएगा, तो फिर बगल में यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये बगल में आयत ही आएगा और इसके ऊपर जो है से त्रिभुज बना हुआ ही आएगा। इस पेज में भी, नीचे वाले पेज में भी दोस्तों, जब ये खुला है तो ये आयत तो रहेगा ही रहेगा। अच्छा, इस सर्किल सबके साथ में चलेगा, जब खुलेगा तो सर्किल साथ में रहेगा, ये खुलेगा, खुलेगा इधर तो सर्किल जो है, सॉरी सर्किल इधर से इसमें आ जाएगा। जब ये पेज खुलेगा तो सर्किल इधर आ जाएगा और उसी तरह ये इधर से खुल रहा है तो ये दोनों तो उधर चल जाएगा, लेकिन सर्किल इधर ही रहेगा, सर्किल इधर रहेगा। तो यहाँ पर आप समझ लीजिए कि सर्किल इधर रहेगा, ये आयत तो रहेगा रहेगा और यहाँ पर त्रिभुज बन जाएगा। अब आ जाइए, तो बीच में आपको दिखेगा चारों सर्किल और ये आ रहा है, नहीं ये नहीं आ रहा है, ये आ रहा है, ये देखिए। आइए दोस्तों देखते हैं सवाल को। तो इसमें जरा ध्यान दीजिएगा, एक पूरा पेज है, इस पेज को क्या किया गया, एक बार मोड़ा तो दो पेज हुआ, फिर मोड़ा ऐसे, तो चार पेज हुआ और ऐसी आकृति बना दी। तो यही सेम आकृति तो चारों जगह हो जाएगा। तो ऐसा ही सेम आकृति चारों जगह आपको कहाँ मिल रहा है? चारों जगह कहाँ मिल रहा है? यहाँ मिल रहा है क्या? नहीं, यहाँ इसलिए नहीं मिल रहा है कि ये आयत और त्रिभुज के बीच में सर्किल आ रहा है, दोनों के ज्वाइंट के पास में, इसमें नहीं आ रहा है। इसमें देखिए, इसमें देखिए, ये आयत और त्रिभुज, त्रिभुज का मुंह जो है इसी तरीके से होगा। जैसे देखिए ये आयत है और त्रिभुज का मुंह आयत के तरफ है, त्रिभुज का मुंह आयत के तरफ है और सर्किल ये आ गया, ये सही है। ये जब ऊपर खुला तो ऊपर से त्रिभुज आ गया सर, और ये आयत इसके बगल में नीचे, और इन दोनों के ज्वाइंट के बीच सर्किल उसके सामने। तो फिर जब ये पेज खोलते हैं तो सेम, जब ये उधर पलटेगा तो ये वाला उधर से चल गया और सर्किल इसके सामने, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। और ये सब गलत हो जा रहा है। गलत क्यों हो जा रहा है भैया? इसमें देख लीजिए, यहां वाला तो ठीक है, नीचे का, नीचे का ये दोनों स्थिति ठीक है, लेकिन जब इसको हम ऊपर के तरफ खोलें, जैसे ऊपर से मुड़ के आए थे, ऊपर के तरफ खोले तो त्रिभुज ऊपर से जाता, यहां त्रिभुज नीचे से दे दिया था, इसलिए गलत हो गया था। कहिएगा सर इसमें तो ठीक है, त्रिभुज ऊपर से है, देखिए त्रिभुज का मुंह जो है आयत के तरफ है, ऐसा ही है, ऐसा है, और ये सर्किल भी सही है, लेकिन जब इसको खोला तो ये जब ऐसे पलटेगा तो आयत और त्रिभुज उधर जाता, और इसमें क्या कर दिया, सर्किल को उधर भेज दिया, तो ये भी गलत है, यानी कौन सही है, ऑप्शन डी सही है। चलिए अगला देखते हैं। ये देखिए बहुत मस्त सवाल है यहां पर, इस सवाल को जरा ध्यान दीजिएगा। इसमें थोड़ा सा क्या है कि कोना कोनी मोड़ा है पेपर को, ये पूरा चरखूट पेपर था, उसको बीच कोना कोनी मोड़ दिया, ठीक है, तो त्रिभुज जैसा बन गया। यानी समझ लीजिए कि ये अब हट गया, अब त्रिभुज खाली आपका यही बचल है, ये त्रिभुज है आपका, ये मुड़ा के ऐसे बन गया, यहां से मोड़ दिए ना तो ये त्रिभुज ऐसा बन गया है, ये त्रिभुज है आपका, ठीक है। और इस त्रिभुज को अब फिर एक बार यहां से लाके मोड़ दिया तो अब ऐसा बन गया, यहां से मुंह को उठा के इधर ले आया, यानी त्रिभुज अब फिर ऐसा लास्ट में बन गया, ठीक है। यानी आप समझ लीजिए, इसको मोड़े तो दो पेज, यहां से मोड़े चार पेज, चार पेज का त्रिभुज बना और त्रिभुज बना कुछ ऐसा ऐसा, और चार पेज है तो चारों पेज पर ऐसा चीज दिखना चाहिए, चारों पेज पर ऐसा चीज दिखना चाहिए, चार जगह ये फिगर दिखना चाहिए अंदर वाला, तो चारे को दिखना चाहिए, ऐसा सब में दिया। अब गौर करिएगा, अब गौर करिएगा, ये जो आप देख रहे हैं दोनों त्रिभुज का क्या है ना कि इधर वाला भाग, इधर वाला भुजा जो है माने नुकीला भाग एक दूसरे के सामने नहीं है, इसका क्या है कि भुजा एक दूसरे के सामने है, नुकीला भाग अपोजिट में है, नुकीला भाग इसमें अपोजिट है, नुकीला भाग इसमें अपोजिट है लेकिन कुछ फिगर में नहीं है, नुकीला भाग इसमें अपोजिट है, इसमें अपोजिट है, इसमें अपोजिट नहीं है, यहाँ अपोजिट था, यहाँ गलत है। यहाँ देखिए नुकीला भाग अपोजिट में नहीं है, नुकीला भाग अपोजिट में नहीं, एक दूसरे के पीछे पड़ल है, ये गलत है। आपका आंसर ऑप्शन ए सही है, नुकीला भाग एक दूसरे के अपोजिट में है, पकड़ा गया, ऑप्शन ए सही है। आइए जरा एक सवाल और, बहुत बेहतरीन सवाल, ये जरा देखिए, एक वृत्त है, है ना, एक वृत्त को क्या किया गया है, एक बार यहां से मोड़ दिए तो दो तह, फिर इधर से मोड़ दिए तीन तह, आ उसको फिर नीचे मोड़ दिए तो तीन दूना छह तह हो गया, मतलब छह पेज बन गया दोस्तों। देखिए जरा गौर करिए, न समझ में आता है तो हमारे पास एक यंत्र है, ये है आपका, है ना, एक बार मोड़ा तो अभी तक दो पेज है दोस्तों, इसके ऊपर एक पेज और आया तो कितना हुआ, दो एक तीन पेज। और जब ये तीन को मोड़ देंगे ऐसे तो तीन दूना छह पेज हो जाएगा, यानी कि यहां पर छह पेज हो गया। इसीलिए ऐसे जो त्रिभुज बनेंगे छह गो बनेंगे, छह त्रिभुज होगा और छह त्रिभुज आमने सामने आ जाएगा। चूंकि अब खुलेगा तो ऊपर वाला त्रिभुज का मुंह इसके तरफ हो जाएगा, आमने सामने छह त्रिभुज, आमने सामने देखिए कहां है छह त्रिभुज, ये आमने सामने ना है, ये आमने सामने नहीं है, आमने सामने मुंह होना चाहिए, ये तो चारे गो है, आमने सामने छह त्रिभुज, ऑप्शन सी आंसर हो गया। तो मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छा से ये पेपर कटिंग और फोल्डिंग समझ में आया होगा। वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you, best of luck.